आज मैं बना रही हूँ rasmalai. तो इसको आप सॉफ्ट और स्पंजी rasmalai आप घर पर बना पाएंगे और वो भी बहुत आसानी से। नमस्कार, Bhumi's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन दबा लें, यहाँ पर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपका जो rasmalai है वो बहुत सॉफ्ट बनेगी और एकदम स्पंजी बनेगी। इसमें मैं हर एक टिप्स बताई हूँ, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर मैं एक लीटर दूध ले रही हूँ, इसको हम उबालने के लिए रख देंगे। अगर आप एक एक टिप्स फॉलो करेंगे तो आपका जो rasmalai है वो भी एकदम स्पंजी बनेगी। एकदम उबलने के बाद नींबू का जो रस है इसमें मैं आधा कप पानी में एक नींबू का रस निचोड़ के ले ली थी और दूध को बॉईल करके ठंडा करने के लिए रख दें, मतलब एकदम उबलता हुआ दूध नहीं होना चाहिए। तो बॉईल करके आप दो मिनट के बाद इसमें नींबू का रस, जो पानी में मिलाया हुआ नींबू का रस डालें। अभी देखिए इसमें पाँच से दस मिनट के बाद ऐसे दूध और जो छेना है ये अलग होना शुरू हो गया है। तो अभी देखिए थोड़ा सा दस मिनट के बाद ये छेना अलग हो चुका है। इसको हम एक छलनी लेंगे और नीचे एक भगोना लेंगे और उसके ऊपर एक कॉटन टॉवल लेंगे और इसको छान लेंगे जो भी छेना हमारा निकला है। तो इस तरीके से आप कपड़े में डालने के बाद इसके ऊपर से थोड़ा सा पानी एक गिलास डालें ताकि इसमें जो नींबू का रस का जो खट्टा रहता है वो निकल जाएगा, खट्टापन जो है। ध्यान रखें कि नींबू का रस डायरेक्ट ना डालें, आप आधा कप पानी में एक नींबू का रस निचोड़ के ही डालें। उसके बाद ये जो मैं पानी डाल रही हूँ ये साफ़ पानी है, नॉर्मल पानी है, ताकि इसके इसमें जो खट्टापन रहेगा नींबू का वो निकल जाएगा। या फिर आप इस तरीके से कोई भगोने में पानी डाल के इस तरीके से धो लीजिए ताकि नींबू का जो खट्टा है वो निकल जाएगा। उसके बाद इसमें छान लीजिए। ऐसे डालने के बाद हम कपड़े को उठा लेंगे। अभी थोड़ा सा हम निचोड़ देंगे इसको। अब बहुत ज़्यादा ना निचोड़ें, थोड़ा थोड़ा पानी रहना चाहिए। या फिर इसको कहीं पर टांग के रख दीजिए लगभग दो से तीन घंटा के लिए। तो बहुत ज़्यादा ना निचोड़े, थोड़ा सा पानी होना चाहिए। अभी निचोड़ने के बाद इसको हम एक प्लेट में डालेंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा उबला हुआ दूध में जो नींबू का रस है वो डालेंगे तो हार्ड हो जाएगा। तो इसको आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से इसको मैश करना है, अच्छे से इसको गूंथना है।
ये देखिए, ऐसे मैं अपने हथेली की मदद से इसको गूँथ रही हूँ। तो अगर आप चाहें तो इसको एक ग्राइंडर जार में थोड़ी देर के लिए, एक या दो मिनट के लिए चला लीजिए। उसके बाद आप अपने हथेली से इस तरीके से आप गूँथेंगे तो आपको बहुत कम टाइम लगता है। तो ऐसे मुझे दस मिनट लग गया इस तरीके से गूँथने के लिए। अगर आप ग्राइंडर जार में डाल के एक बार या दो बार चला लेंगे तो आपको लगभग पाँच मिनट लग सकता है। तो अच्छे से सॉफ्ट करने के लिए, सॉफ्ट होने के बाद इसको हम लोइयाँ बनाएंगे, मतलब जो रसमलाई का जो टिक्कियाँ हैं वो बनाएंगे। थोड़ा सा हथेली में लेके ऐसे गोल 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 करते हुए इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और ऐसे टिक्की का शेप दे देंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप बना लेना है। अभी एक लीटर दूध में मैं दस टिक्कियाँ बनाई हूँ रसमलाई का। अभी हम इसको पकाने के लिए चीनी का चाशनी बनाएंगे। तो एक कप चीनी में जिस भी बाउल में आप एक कप ले रहे हैं तो उसमें आप चार कप पानी डालें। एक कप चीनी और चार कप पानी। चार कप पानी डालने के बाद इसको उबालने के लिए रख दें। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं उबालना है। एक बार चीनी पानी में मिक्स हो जाए और थोड़ा सा उबाल आने लगे, उस समय पर आप जो टिक्कियाँ बनाई हैं इसमें हम डाल देंगे एक एक करते हुए। अलग-अलग इसको छोड़ दें। अभी इसको पकने के लिए रख देंगे हम लगभग 10 से 15 मिनट के लिए, नियरली 15 मिनट के लिए। और आपका गैस का जो फ्लेम है हाई रखें और 15 मिनट के लिए उबलने दें, बीच में खोल खोल के ना देखें। अभी मैं 10-12 मिनट के बाद मैं खोल के थोड़ा देख रही हूँ। अभी एक तरफ से थोड़ा सा पक गया है तो एक तरफ थोड़ा सा हम पलट लेंगे। अगर नहीं पलटेंगे तो भी ये अच्छे से पक जाएगा। देखिए अच्छे से फूल गया है, मतलब डबल हो चुका है। जितना हमारा टिक्की का साइज़ था उससे डबल हो चुका है। देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। तो ये अभी रेडी है, पक गया है हमारा जो रसमलाई है। और इसमें मैं 700 से 800 मिलीलीटर दूध ले रही हूँ या फिर एक लीटर भी आप ले सकते हैं। मैं पहले इसको बॉईल करके रख चुकी थी, तो फिर से हम इसको उबालेंगे और थोड़ा सा ठंडे दूध में केसर की कुछ धागा मिलाएंगे और इसको मिक्स होने के लिए अलग से रख देंगे। तो इसको उबलने के लिए आपको 15 से 20 मिनट लग जाएगा। थोड़ा सा गाढ़ा बनाएंगे इसकी रबड़ी को। तो इसमें हम डालेंगे चीनी दो चम्मच, दो से तीन चम्मच आप डाल सकते हैं। आप जितना मिठाई खाना चाहें, जितना मिठास खाना चाहें उसी हिसाब से। तो इसको लगातार कंटिन्यूस चलाते हुए एक गाढ़ा रबड़ी बनाना है। देखिए थोड़ा सा गाढ़ा होने लगा है। तो इस समय जो है हमारा केसर का जो पानी दूध था, केसर मिलाया हुआ दूध, उसको हम डाल देंगे। अभी इसको और थोड़ी देर के लिए पकाएं और इसको ठंडा होने के लिए रख दें। अभी हमारा जो तैयार किया हुआ टिक्कियाँ था, इसको हम रबड़ी में मिला लेंगे और कुछ सेकंड के लिए पकाएंगे। आपको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, अगर बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो ये हार्ड हो सकता है, तो कुछ सेकंड के लिए ही पकाएं। तो इसमें मैं इलायची डालूंगी अभी, आप पहले से इसको डाल सकते हैं। मैं इलायची डाल चुकी हूँ, ये सूट नहीं हो पाया, तो आप इस समय इलायची पाउडर डाल दें या पहले जब रबड़ी बना रहे हैं उसी समय आप डाल सकते हैं। तो दो इलायची इसमें कूट के डालना है। अभी थोड़ा सा कुछ सेकंड पकने के बाद इसको ठंडा होने के लिए रख दें। रूम टेम्परेचर में आने के बाद इसको आप किसी भी कंटेनर में डाल के फ्रिज में रखें। फ्रिज में रखने के बाद उसके बाद दो से तीन घंटा के बाद इसको सर्व कर सकते हैं। Thank you.